विल्कम बेक टो चैनल गाईज आप लोग देख रहे हूँ मुसाफिर की एक और नहीं वीडियो सो भाई उपर जिपसी लिखा हुआ है और काडी जो है वो जिपसी नहीं दिख रही है तो उसका रीजन जो है आप लोग को आज की वीडियो में सब चीजे पता चलने वाली है आज की वीडियो क्यों बना रहा हूँ भाई पहली वीडियो डाली थी जिसमें काईदे से कल एक और वीडियो आनी चाहे थी लेकिन वो वीडियो नहीं आई जिपसी के एसी से रिलेटेड और वो क्यों नहीं आई भाई उसके बारे में आप लोग को पता हूँगा और को कुछ समझ नहीं है तो मैंने तो क्यों ना एक अपडेट वीडियो बना दू कि हुआ क्या है और इसी के साथ में भाई आज एक डैश कैम और मंगाया था जिपसी के लिए जिपसी में डैश कैम अल्रेडी 70 MAI का लगा हुआ था लेकिन उसमें स्क्रीन नीती तो मुझे स्क्रीन वाला चाहिए था पता नहीं चलता होने क्यों आफ हो तो मैं यह लेकर आया हूँ भाई आपको इसका यूसेज बताऊंगा क्यों लगवाना चाहिए क्या जरूरत है और मेरा कैसा एक्सपीरे सबसे जरूरी बात की गाड़ी की सेकंड वीडियो क्यों नहीं आई तो भाई देखो मैं इसको पूरा काईदे से एक एक चीज आप लोगो को समझा देता हूँ तो आज थोड़ा दो बारी वर्ड यूस कर लिया काईदा क्योंकि मेरे साथ जो रावत भाई बात कर रहे थे तो उनका थोड़ा जो लहजा था जो तरीखा था बात करने का वो काफी स्वीट और सिंपल है इसलिए भाई उनके उससे थोड़ा सा मैंने भी अड़ेप्ट कर लिया है तो आप लोगों को बताता हूँ भाई आप लोगों ने जब फरस वीडियो देखी थी उस दिन गाड गाड़ी को टेस्ट किया तो भाई देखो काम जो है वो गाड़ी कर गई थी ठीक है हीटिंग वाला इसू नहीं आ रहा था और एवरिटिंग वास गूइंग गूट गो मेकेनिक ने अच्छा खासा मेरे को पूरा साथ इसमें निभाया है और हुआ क्या भाई जो सबसे लाइट में रुक रहे थे तो वहाँ पर वो कूलिंग अल्मोस्ट खतम हो जा रही थी जो कि मेरे को काफी फ्रस्टेटिंग लगी मैं इवन बहुत फ्रस्टेट था गो मेकेनिक की पूरी टीम मेरे साथ बैठके काम कर रही थी लेकिन हो जाता है भाई क्या कर सकते है क्यों आपने कुछ बहुत अच्छी तरीके से प्लान कर रहा हो आपके पास सब कुछ हो और उसका तो होता नहीं है तो एक लेवल जो होता है फ्रस्टेशन का वो बढ़ जाता है तो वो हमारे साथ हुआ क्योंकि पूरी टीम बैठके काम कर रही थी उसी के बीच में इंतियाज भ यह आपका जो क्ंडेंसर है यह उतनी कूलिंग नहीं कर पा रहा तो इसमें हमें बड़ा कंडेंसर लगाना पड़ेगा तो बही उस टाम पर जब बड़े कंडेंसर अल्ली बात मैंने सुनी तो मैं लिटरован जो प्ला थे मैंने फूरी गाड़ी जो मेरी खूली हो यह उन्यो प्रणिक हमारे डूड़े है जो कि भाई बहुत ज़्यादा चीजों को समझते अच्छी तरीके से आपको अच्छी तरीके से समझा सकते है और भाई वो जो है अब मेरी गाड़ी का काम करेंगे तो बहुत सारी चीज़े जो गाड़ी में चेंज होगी जो कि पहले आ रखी थ वो चीज़े अब यूज नहीं होगी उसके बदले कुछ और यूज होगा तो वो आपको आनले व्लॉग पर चलेगा तो भाई गाड़ी का एसी का काम कैंसिल नहीं हुआ है दो करोड़ परसेंट गाड़ी में एसी लगेगा आपको वीडियो दिखेगी लेकिन प्लीज जो तो भाई चिल करो कुछ नहीं हुआ है वीडियो आएगी काम सब कुछ होगा और कहां पर होगा कैसे होगा वो आप लोगों दिखा दूगा वित वेटिंग इच एन एवरिटिंग तो आइगेस कि आप लोगों को इसका जवाद मिल गया है गाड़ी का एसी जो उपर तारी ती जो कि अब नहीं आएगी वो समझाधा लोगों को अ सर यह है कि जो हमारा कूलिंग था वो कुछ कुलिंग के जो आपके मेंद नहीं हो सकता था तो उसके एंड से थोड़ा बहुत रिसर्च करके अब हमने जो चीज देखिए कि कूलिंग जो में पंडा होता है वो इसको बस यह बता तो कितने उसका यह है अपका मल्टी फ्लो फॉर्टी इंटी तरी जो पहले लगा था वह था फॉर्टी इंटी इंटी तो इसमें आपका क्या है कि एरिया बढ़ गया तो ऑफिस सी बात है कूलिंग में थोड़ा सा एफेक्ट होगा और जिस लेवल के हम कू से कूलिंग कोलिं जर्ण के आपको सेवंग सेवन थे तो बेसिकली ज्यादा उसमें और इसमें डिफ abrasory आइक तो को कएं जो एक्टिए जो अच्छुल कूलिंग कईक है यह से कूलर होती हाँ यहा einzige एरिया जो है उसके कूलिंग को आजिन के साब से जादा एफेक्टिव है जादा बेटर है तो इससे आपका कूलिंग एरिया बढ़ गया तो कूलिंग और सी बात है तो ये है अपका एक ये अच्छा रहा सा एतनी चोटी मोड़ी चीज बहुत महंगी आती है क्योंकि अफेलेमेंटी होती नहीं बड़ी मुश्किल से लूणडा पूर भाई देख लो मतला इसके अगर पैकेजिंग की तरफ जाओगे ना तो आपको ओल्ड दिखेगा तो ये ये बहुजा चलता था और शुदू कि ये जनुन पार्ट जो होता था उसका ये और बहुत पुराना लॉट पड़ा होगा ना बड़ा लॉट पर जनुन जाए क्यों पता है इस सब माल जो भी चलेगा पका जनुन ही चलेगा ये लोकल में सच्छस्पूल नहीं होता है तो ये इस सेब्ली के मेन रिलाय गए ये आपकी मेन वारिं वारे नहीं होगी हूए है तो और कुछ है ऐसे चीज जो भर दिखाने लागगे ये क्या चीज चीज बफ भगार प्मलीं होग रुका जो बयॉर से कितना समान अभी पड़ा हुआ है जो पुनाना था वो भी पड़ा हुआ है अभी हम वो उतार देंगे और उसके बाद फिर जो है गाड़ी का काम चुरोगा इसके बाद बारी आती है अन्बॉक्सिंग के बारे में तो भाई मैंने यह मंगवाया था थोड़ी गलती मेर से भी यह मेरा ऑल्रेढ है चैनीज मेहिए दिख अप लोगोगो तो यह अल्रीम्ही मैंने चैनीज मेह लगाया थोड़गो आप लोगो कोशीजी दिक्खाने में दो देख कि लो तो यह आ médico समझा नेहीं कैता है लेकि मुझे समझ आया था है चौटे मोटे सेटिंग जो हुती है यह जो है मैंने अपनी i20 के अंदर और अपनी इस वाली गाड़ी के अंदर तो लगा ही रहा है तो लगा रहा है और इसी के साथ में इसकी वाइरिंग भी समझा दो कैसे होता है लेकिन उससे पहले आपको अन्बॉक्सिंग करके दिखाते है तो इसे देखो ऐसे अब यह पड अद्मीन मगनिस में ठीक है थोड़ा सा कुड़ा ओड़ा हो जाएगा यहां पर काड़ी कंदर समा लगे रख का है ठीक है यह हो गया वाई तो इसके बाद एक बर आप लोग एक चीज और बताया तो इसमें अगर आप लोग देख पा हो गए तो यह कोई special edition है I guess जिसमें ल काहता था वो इसमें लिखा निहुआ है या फिर चाहिनीसमेंस लिखा नहीं है तो इसल दाइख लो जाइक है फारेव यहां देख को इसके व मिल्कार लगआ कर रहा है और दूनों बराबर एखुरधा निकलत all निकलता है सबसे पहली चीज जो कि मैंने इसमें लगाया हूँ है यह आप लोगों का manual है और manual के अंदर ही आप लोगों को एक इसमें protection type की चीज दी होती है ठीक है खोली देता हूं आप लोगों के लिए तो इसके अंदर यह होता है इस basically टीक है तो इधर देखोगे अगर यह already लगा हूँ है इसमें तो य सब्सक्ता है यह तो इसक के बाद मत करना और इसके बाद मांट होता है वाई ठीक है यह मांट देख लो एक जोकि अहां पर इस में देखो इसमें देख लो इक बडरी यह阿 dachte की कर लगता है और बहुत दूरे बार मैं तो बहुत टाइम से using करो मेरे i20 में ब्यूज़ हूँ तो इस चीज को जाला बढ़िया वाई देख ले मैंने का बाई बीडिन जरूर मिलीगे तो बहुत च्छा लगता है इसी के साथ में पूरी पूरी वायर कॉट आती है इसकी ठीक है एक वायर कॉट चेक आउट कर लो ठीक है और मैंने कैसे बिच्वार की यह वायर कॉट देख लो यह पूरी यहां से घूमते फिरते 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 इधर से आते हुए इधर से जो है इसका मैंने निकलवाया हुए देख लो यह तार जो है अंदर से निकलवाके और यह जब अन होता है तब मतलब इगनिशन जैसे अन होगा और इसी के सिवा आप लोगों को एक USB को ऑप्शन मिलता है मतलब एक तरीके से यह चार्जिंग पोर्ट है जो आप लोगों का इसमें लग जाता है मैंने इसमें अल्रेडी अब भी भी लगाना हूँ तो भाई इसके सिवा तो भाई सब चीजे ओके है और सबसे बड़ा फीडबेक बतारो इसके बारे में भाई लिटरली अगर आप लोग इसको परचेस करते हो मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि भाई कोई प्रमोशनल वे में कह रहा हूँ या उस ताइम पर रोड रेज होती है तो भाई रोड रेज को खतम करने का तरीका है लेकिन स्टिल जो मन्दे लड़ाई करने के मूट साएगा तो लड़ाई करेगा लेकिन स्टिल अपनी तरह से एकार से सब्सक्राइग पुलीस को कुछ एविडिश को देना चाते हो तो यह स्टार्वेस वाला जो आप लोगों ने देखा नए यह स्टारवेस वाला देशन है तो भाई बाकी जब इसकी यूशेज होगी और अभी यह Chinese में चैनीज तो यह जिर आपको दिखा रहा था तो यह जो पूरी जो है इसमें आपको वो भी दिखा दूगा कि कहां पर सेव होता है यह सारा चाइनीज में लिखा हुआ रहा है वैसे तो यह तरह किसे हो है प्लीस वेट जो लिखा हुआ आता है इसली डाउनलोड हो जाता है कोई दिक्कत की बात नहीं है यही मेरे को सबसे अच्छा लगा देख लो आप लो ठीक है बैक में चले गए यहां से आप लोग को चेक करना है तो आप लोग कोई पर्टिकुलर इवेंट अगर सेव करना चाहते हो जो कि आप लोग देख पार हों कि आपके साथ जितनी भी अच्छी चीज हो सके वो शेयर करूँ तो भाई आपका क्या इसमें फर्ज बनता है आप भी उस चीज को ट्राइब करो मुझे बताओ कि जो चीज मैंने मिस आउट कर दी क्या पता आप लोग उसको देखके बता दो इसके साथ में तर आजी एक ब बहुत क्लेरिटी है वाइस में है ठीक है तो देख लो सारे इसमें बने हुए बागी जो से हुआ है तो बार-बार चलेगा उस मतलब बेसिकली यह सीसी टीवी है आपके लिए और आपके गाड़ी के लिए बेसिकली सीसी टीवी है और अच्छी जीज है वाई इसलिए मैं लोगों रिकमेंड करता हूँ भाई मैं खुद सोच था दो लगा लेंगे तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा इसी के साथ में एक शॉट आउट जो देना बनता है वो है भाई गों मेकैनिक को लोने मेरे को कहा था कि आपका काम होगा हम मेकैनिक अरेंग सारे पार्ट फिर से जो जरुत पड़ी को लेके आएंगे तो भाई थैंक्स अलोट और अभी पीछे से कोई आई सूपर कार निकलिए भाई तो मैं भी जीके में शूट करना था यह तो आई गैस कि आप लोगों को मज़ा होगा तो वीडियो पसंद आईए तो बिना लाइ कीप वाचिंग एंग बावाए